नमस्कार दोस्तों, आज है फिफ्थ जनवरी और ठंड का मौसम है। ठंड है बिल्कुल बहुत ज़्यादा और हमारे इस समय barish भी हुई है। तो आज ना मैं अपने गार्डन में ये देखिए ये राख है और ये राख जो है वो kande ki rakh है। kande मतलब जो गोबर की, गोबर से kande बनते हैं ना, उपले, ये उसकी राख है। तो इसका जो उपयोग है ना, हम गार्डन में किस तरीके से कर सकते हैं वो मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो इसकी जगह आप जो कोयले की भी राख ले सकते हैं। तो पहले तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि इसमें क्या-क्या होता है। इसमें potassium, magnesium, calcium ये चीज़ें बहुत होती हैं। और इसके अलावा ये जैसे मिट्टी को ना वो करता है, alkaline करता है। अगर मिट्टी का जो में आपकी बहुत ज़्यादा Acidic हो गई है तो ये मिट्टी को alkaline करता है। तो इसलिए हमें ऐसे प्लांट में इसको नहीं उतना देना चाहिए जिसको कि, जिसमें कि बहुत ज़्यादा जिस soil मतलब जिसको Acidic soil पसंद हो, जैसे कि गुलाब, जैसे कि आलू हो गया या टमाटर हो गया, ठीक है, उसकी मिट्टी में हमको इस तरीके से नहीं मिक्स करना चाहिए। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगी कि barish देख रहे हैं मेरे यहाँ पे कितनी मतलब हुई है, बहुत हुई है और फंगस भी लग सकती है ऐसे टाइम पे। और जैसे कि आप ये देख रहे हैं ना अडीनियम, इसको तो alkaline soil पसंद है, इसको Acidic नहीं पसंद है। तो इस तरीके से हम मिट्टी में जब हम इसकी मिट्टी तैयार करते हैं ना तब हम इसमें डाल सकते हैं। और अभी मैंने जैसे कि देखा आपने कि ऊपर ऊपर से डाल दिया, तो इसको डालने से ना snails जो होते हैं वो नहीं होते हैं, जो barish में होते हैं ना वो नहीं होते हैं। हालांकि ये वाली जो सर्दियों की barish है इसमें तो नहीं होते हैं, जब उस समय जो रेनी सीज़न होता है उस टाइम पे होते हैं। तो थोड़ा थोड़ा सा इसका जो यूज़ होता है, आप सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच, सिर्फ एक चम्मच अभी जैसे कि सर्दियां हैं ना, तो इस टाइम पे इसको ऐसे करके ऊपर ऊपर से इसका छिड़काव कर सकते हैं। तो ये क्या करता है ना, जैसे हमारे यहाँ ठंड में पाला पड़ता है, रात में बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, तो ये क्या करता है ना कि प्लांट को ख़राब नहीं होने देता है, बचा के रखता है, किसी भी तरीके का वो नहीं होता। मतलब देखिए मैंने मिट्टी में नहीं डाला, मैं उन्हें ऊपर ऊपर से इस तरह से सब्जियों पे हम ऊपर ऊपर से इस पर इसको डाल सकते हैं, ठीक है ना। तो हमारा ये प्लांट भी बचा रहेगा, इसमें किसी तरीके के कोई कीड़े नहीं लगेंगे। और चाहें तो हम थोड़ा-थोड़ा सा करके इसको मिट्टी में भी इसको डाल सकते हैं, जैसे यहाँ पर, लेकिन बहुत नहीं यूज़ करना है, सिर्फ इसको अभी जैसे barish हुई है तो मैंने इसको इस तरह से यहाँ पे डाल दिया।
जैसे कि मान लीजिए किसी और मौसम में आप इसको इस्तेमाल कर रहे हैं ना तो जैसे आज डाला है, कीड़े नहीं लगने देगा, किसी तरीके का कोई फंगस नहीं होगा यहाँ पे। आपने डाला, उसके बाद क्या करिए कि इसको 12 घंटा 14 घंटा मतलब रहने दीजिए, फिर नेक्स्ट डे जो है इसको साफ़ कर दीजिए पानी से। अगर आप पानी से साफ़ नहीं करोगे तो पत्तियाँ बर्न हो जाएंगी। इस समय नहीं हो रही हैं, क्यों नहीं बर्न होंगी? क्योंकि सर्दियाँ हैं, टेम्परेचर बहुत कम है यहाँ पे। यही अगर किसी और मौसम में आप करेंगे और धूप मान लो निकल आई, तेज़ हो गई, तो फिर पत्तियाँ जल सकती हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। ये एक Fungicide की तरह से भी काम करता है। ये देखिए, जैसे मेरे इसमें आप देख रहे हो कि barish, ये पूरा barish का वो है हुआ है, तो सब पालक पूरी मेरी ऐसे हो गई है। तो अभी तो इस पर मैं नहीं डाल रही हूँ, और आप चाहें तो इसको डाल सकते हैं, तो सड़ेगा नहीं यहाँ पे कोई चीज़। और वैसे मैं आपको अलग से बता रही हूँ, इस पानी अब बहुत ध्यान से देने का है, मतलब पानी इस समय जो है ना, धूप निकल नहीं रही है, और अगर इसमें पानी गलती से भी दे दिया तो सब सड़ जाएगी। कितनी अच्छी देखिए अब, कितनी फ्रेश फ्रेश एकदम हरी हरी पालक हो रही है। इसका एक यूज़ और होता है, जैसे कि काई सी नहीं लग जाती है ऊपर ऊपर से, मॉस जैसे वो बन जाती है यहाँ पे, ज़्यादा जैसे पानी barish वारिश के टाइम पे, तो वो आप थोड़ा थोड़ा सा ऊपर करके जैसे हटा देंगे। यहाँ मेरे पास ऐसा कोई प्लांट है नहीं जिससे मैं दिखा पाती, तो वो अगर आप लगा मतलब थोड़ा थोड़ा सा ऊपर से ऐसे डाल देंगे ना, तो क्या होगा कि काई भी नहीं लगेगी और आपकी जो ये मिट्टी है वो अच्छी रहेगी। तो कोयले की भी जो वो होती है ना राख, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और बस जो लकड़ी की होती है ना, लकड़ी जैसे केमिकल वाली, पेंट वाली, वैसी लकड़ी ना हो जिस पे पेंट वेंट हुआ हुआ हो, उसमें केमिकल युक्त नहीं हो। तो ये आप इसका इस्तेमाल इस तरह से भी कर सकते हैं। और और अब आपको मैं अपनी Tulsi दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पे आंगन में आ गई हूँ। यहाँ पे पूरा देख रहे हैं barish का ही पूरा यहाँ पे पूरा गीला हो रखा है, तो barish तो खूब हुई है। और ये भी देखिए एक ही पेड़ है, मैं आपको दिखा रही हूँ। मेरी देखिए इतनी सर्दी है, इतनी ज़्यादा ठंड है, और देखिए मेरी Tulsi कितनी हेल्दी है, कितनी ज़्यादा घनी है, बुशी है बिल्कुल। तो इन पे खैर पूरा वीडियो अगर आप कैसे मैं इनकी केयर कर रही हूँ अगर आप कहिएगा तो मैं अलग से फिर इसका वीडियो बनाऊंगी। फ़िलहाल मैं आपको बता देती हूँ कि ये जो राख है ना, ये राख, तो इसको भी मैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा ऐसे यहाँ पे ये स्प्रिंकल कर दे रही हूँ। तो ये ऐसे छिड़क देने से क्या होगा ना कि बहुत बहुत जो ठंड है, देखिए मैंने ना कोई भी चुनरी, आप नोटिस करेंगे मैंने कोई भी चुनरी या कोई कपड़ा हालांकि वो उड़ाया नहीं है। आप बोलेगा तो खैर वो मैं अलग से वीडियो बना दूंगी, लेकिन मैं किस तरीके से देखभाल करती हूँ वो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे बस मैंने राख जो है थोड़ी थोड़ी सी वो कर दी है।
इसको और सब तरफ से कर दे रही हूँ, ठीक है। ये देखिए कितनी अच्छी है मेरी ये Tulsi मैया, देखो। तो दोस्तों ये देखिए, ये मेरा हो गया फ्री का Fungicide. जैसे कि मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि मैं फ्री Fungicide या फ्री जो भी पेस्टिसाइड होता है वो घरेलू घरेलू यही सारी चीज़ें यूज़ करती हूँ, मेरे प्लांट हेल्दी रहते हैं। अच्छा एक चीज़ और बता दूँ कि इस जो राख अगर आप मिट्टी में डाल भी रहे हो ना, मंथ में या एक मंथ के बाद, मतलब दो महीने में, एक महीने में, दो महीने में इस तरीके से डालना है। एक महीने से पहले बिल्कुल भी नहीं डालना है, इसका इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलती हूँ आप लोगों से फिर से किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और ये मेरे जो प्लांट हैं बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे हैं, अब ठंड के मारे ना इनको नहला नहीं रही हूँ, नहलाना भी ज़रूरी है। और यहाँ पे जहाँ रखे हैं ना तो यहाँ barish का पानी आता नहीं है, तो इस वजह से ये खूब बाहर वही सामने कंस्ट्रक्शन भी हो रहा है। तो चलिए मिलती हूँ, thank you.